Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सभी? I hope आप सब ठीक होंगे और अपने घर पर सेफ होंगे। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि pregnancy के दौरान कौन से ऐसे लक्षण होते हैं जिसे देखकर आप इजीली पहचान सकते हैं कि गर्भ में आपका बच्चा बिल्कुल स्वस्थ और सुरक्षित है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन की बेल को भी ऑन कर ले। उससे क्या होगा, जब भी मैं चैनल पर कोई भी वीडियो अपलोड करूँगी आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाएगी और आप मेरी वीडियो डेली देख सकेंगे। तो चलिए अब बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो गाइस, जैसे ही आपकी pregnancy शुरू होती है, सबसे पहले अगर आपकी pregnancy के अंदर आपके जो अल्ट्रासाउंड होते हैं, आपके तीन अल्ट्रासाउंड होते हैं, उनमें आपकी जो रिपोर्ट होती है नॉर्मल है, आपके ब्लड टेस्ट होते हैं, आपकी बीपी वगैरह जो भी चेक होता है, अगर वो सब नॉर्मल है तो इसका मतलब आपकी pregnancy बिल्कुल सही है, बच्चे का वज़न सही है, तो इसमें आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। फिर आपको कोई टेंशन नहीं होनी चाहिए कि गर्भ में बच्चा सही है या नहीं है। अगर सब कुछ नॉर्मल है, रिपोर्ट नॉर्मल है, डॉक्टर ने आपके बोल रखा है कि आपके जो बच्चे की रिपोर्ट है वो बिल्कुल नॉर्मल है, बच्चे के अंदर कोई कमी नहीं है, आपके अंदर कोई कमी नहीं है, आपकी हेल्थ बिल्कुल सही है, तो इसका मतलब आप टेंशन फ्री हो जाइए और अपनी pregnancy को अच्छे से इंजॉय कीजिए, क्योंकि आपकी pregnancy बिल्कुल Healthy Pregnancy है। अब बात कर देते हैं सेकंड Sympyoms की। इसके अलावा और कौन से Sympyoms होते हैं जिसे आपको देखकर लग सकता है कि आपकी pregnancy बिल्कुल Healthy Pregnancy है। नेक्स्ट Sympyoms होता है कि आपके बच्चे की हलचल करना, क्योंकि pregnancy के अंदर हमें हमेशा हमेशा इंतज़ार रहता है कि आपका बच्चा कब हलचल करेगा, क्योंकि बच्चे की जो हलचल होती है वही आपको साइन देती है कि गर्भ में आपका बच्चा बिल्कुल स्वस्थ और सुरक्षित है। क्योंकि अगर बच्चा हलचल करता है तो हमें पता रहता है कि हमारा गर्भ में बच्चा सही है। अगर आपकी pregnancy का पाँचवा महीना शुरू हो गया है, ख़त्म हो गया है, लेकिन अभी तक बच्चे ने हलचल शुरू नहीं की, तो आपको तुरंत डॉक्टर से मिल लेना चाहिए। क्योंकि क्या होता है, गर्भ में जो जो दूसरी बार महिलाएं माँ बनती है, उनकी जो बच्चा हलचल होता है वो जल्दी करना शुरू कर देता है। कई बच्चे तो तीसरे चौथे महीने से हलचल करना शुरू कर देते हैं, लेकिन जिनकी पहली pregnancy होती है, पहली बात तो उनको बच्चे की हलचल होती है वो लेट समझ में आती है, और दूसरी बात पहली बार अगर माँ बनती है तो बच्चा हलचल लेट करता है। कुछ ऐसी कंडीशन होती है जिसमें आपका बच्चा कम हलचल कर सकता है। अगर आपकी pregnancy का पाँचवा छठा महीना तो हो सकता है बच्चा कम हलचल करे। अगर आपकी pregnancy का आठवां और नौवां महीना होता है तो उसके अंदर भी बच्चा हलचल कम करता है, क्योंकि बच्चे को इतनी ज़्यादा जगह नहीं मिलती कि बच्चा हलचल कर सके।
अगर आपके बच्चे की जो प्लेसेंटा होती है वो एंटीरियर है तो हो सकता है कि आपका बच्चा हलचल कम करे, और अगर आपका जो एमनियोटिक फ्लूइड होता है बच्चे का वो कम है तो उसमें भी आपका बच्चा हलचल कम कर सकता है। लेकिन अगर आपके अंदर ये कोई भी कंडीशन नहीं है, कोई भी ये प्रॉब्लम नहीं है, अगर तब भी बच्चा आपका दो घंटे के अंदर दस बार हलचल नहीं करता तो फिर आपको डॉक्टर से मिल लेना चाहिए, क्योंकि ये आपके ख़तरे की बात हो सकती है। आपको जो भी क्वेश्चन आपके मन में डाउट क्वेश्चन होते हैं आप डॉक्टर से ज़रूर पूछिए, आप शर्माइए मत। गाइस ये आपके बच्चे की हेल्थ से रिलेटेड होती है, तो आपके मन में जो भी डाउट क्वेश्चन होते हैं, अगर जो नॉर्मल क्वेश्चन है वो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूंगी। होती है कि आपके पेट का आकार बढ़ना, आपके पेट में हल्का हल्का दर्द होना, आपकी कमर में हल्का हल्का दर्द होना, टांगों में दर्द होना, आपके ब्रेस्ट में चेंज होना, ये सब Healthy Pregnancy के साइन होते हैं। क्योंकि ये जो पेन होते हैं यही आपको ये दिलाते रहते हैं कि आपके गर्भ में बच्चा है, इसीलिए आपको ये पेन हो रहे हैं। तो गाइज हल्का हल्का पेन रहना pregnancy के अंदर कोई भी घबराने की ज़रूरत नहीं होती, ये नॉर्मल होता है। लेकिन अगर आपको पेन बहुत ही ज़्यादा हो रहा है, लगातार हो रहा है, बिल्कुल भी बंद नहीं हो रहा, तो फिर आपको घबराने की ज़रूरत हो सकती है, आपको तब जाके डॉक्टर से मिल लेना चाहिए। तो गाइज ये थे कुछ ऐसे Sympyoms जिसे देखकर आप इजीली पहचान सकते हैं कि गर्भ में आपका बच्चा बिल्कुल स्वस्थ और सुरक्षित है। तो I hope कि आज की वीडियो पसंद आई होगी, और पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दे, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन की बेल को भी ऑन कर ले। तो गाइज आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, फिर मिलते हैं कि नेक्स्ट वीडियो में, तब तक take care, bye bye friends.